भारत को दुनिया का सबसे अमीर देश बनाएगा Chandrayaan 2. चलिए आपको बताते हैं कैसे। भारत का मिशन Chandrayaan 2 चांद की कक्षा में स्थापित हो गया है। अब भारत के इस चंद्रयान का सीधा मुकाबला चीन के चाई ई फोर यान के साथ है। इसका कारण यह है कि Chandrayaan 2 चांद के जिस हिस्से में पहुंचा है और जिसकी खोज के लिए वहां गया है, वहां चीन का यान पहले से ही उसकी खोज में लगा है। और चांद का वो हिस्सा है साउथ पोल और उस चीज़ का नाम है हीलियम 3। अगर दोनों में से किसी एक देश को वहां पर हीलियम मिल जाता है तो वह दुनिया की सबसे मजबूत इकोनॉमी बनने की ओर तेज़ी से बढ़ जाएगा। भारत का Chandrayaan 2 मिशन वैसे तो कई मायनों में ऐतिहासिक है, लेकिन उसमें से सबसे महत्वपूर्ण है हीलियम 3 की खोज। जानकारों की माने तो हीलियम 3 कई ऊर्जा ज़रूरतों को पूरी कर सकता है। हीलियम 3 की खोज के लिए भारत का चंद्रयान चांद के साउथ पोल के बीच में सॉफ्ट लैंड करेगा, जिस पर नज़रें सिर्फ अमेरिका, रूस, जापान की ही नहीं बल्कि चीन की भी टिकी हुई हैं। जानकारों की माने तो इसी हीलियम के लिए भविष्य में वर्ल्ड वार 3 भी हो सकता है। चीन पहले से चांद के निचले हिस्से में अपना स्पेसक्राफ्ट लॉन्च कर चुका है। चीन से इसकी लॉन्चिंग 8 दिसंबर को सियांग सैटेलाइट लॉन्च सेंटर से की गई थी। यह low frequency radio astronomical observation की मदद से चांद के पिछले हिस्से की सतह की संरचना और मौजूद खनिजों के बारे में पता लगाएगा, खासकर हीलियम 3 का। चीन के यहाँ पर पहुँचने के बाद भारत यहाँ पहुँचने का प्रयास कर रहा है। Chandrayaan 2 के पहुँचने के बाद चीन की मुश्किलें काफ़ी बढ़ जाएंगी। चलिए आपको बताते हैं कि यह हीलियम 3 आखिर है क्या। हीलियम 3 सामान्य हीलियम का आइसोटोप है। सामान्य हीलियम में 2 प्रोटीन, 2 इलेक्ट्रॉन और 2 न्यूट्रॉन होते हैं। वहीं हीलियम 3 में सामान्य हीलियम की तुलना में एक न्यूट्रॉन कम होता है, यानी यानी कि 2 इलेक्ट्रॉन, 2 प्रोटॉन और एक न्यूट्रॉन। भूमंडल में हीलियम 3 लगभग जीरो दशमलव zero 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 one three seven फीसदी की मात्रा में प्राकृतिक रूप में पाई जाती है। अमूमन यह चांद पर ही पाई जाती है। ऐसा माना जाता है कि सूर्य की हवाएं जब चांद की जमीन से टकराती हैं तो इसमें हीलियम 3 चंद्रमा की मिट्टी में कैद हो जाती है। आपको अब बताते हैं कि आखिर चांद से पृथ्वी पर हीलियम 3 लाने का खर्च कितना बैठता है। जानकारों की माने तो हीलियम 3 गैस के 1 टन का उत्पादन और पृथ्वी तक लाने का खर्च 3 अरब डॉलर हो सकता है। चांद से हीलियम 3 लाने के लिए रॉकेट्स, उपग्रहों आदि के विकास में 20 अरब डॉलर के निवेश का आकलन है। जानकारों के अनुसार चांद पर इतना हीलियम 3 है कि आने वाले 10,000 साल तक पृथ्वी पर ऊर्जा की कभी कमी नहीं होगी।
चलिए आप चलिए अब आपको बताते हैं कि एक टन हीलियम तीन की कीमत कितनी होती है। अब अगर किसी देश के पास हीलियम तीन आ जाए तो वो देश दुनिया का सबसे अमीर देश हो सकता है। एक टन हीलियम तीन की कीमत करीब पाँच अरब डॉलर के करीब बताई जा रही है। चांद से ढाई लाख टन हीलियम तीन लाई जा सकती है, जिसकी कीमत का अनुमान लाखों करोड़ डॉलर में है। अगर ये वीडियो आपको नॉलेजफुल लगे तो इसी तरह की वीडियो को देखने के लिए हमारे चैनल GOV News को सब्सक्राइब करके all notification बेल को दबा दीजिए। वीडियो को लाइक करके वीडियो को अपने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पर शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद।